तो हाँ भाई करें शुरू। तो आज की इस वीडियो के अंदर मैं बताने वाला हूँ आपको टॉप फाइव स्मार्टफोन जो कि आप ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज़ में बाय कर सकते हैं। और ये भाई बहुत सारे स्मार्टफोन हैं। और वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं बताना चाहता हूँ, कल मैं जस्ट इंस्टाग्राम चला रहा था और मैंने ये वाली वीडियो देखी। तो हम लोग ना काफ़ी सारे ऐसे स्पॉन्सर कर देते हैं काफ़ी एप्लीकेशंस के, लेकिन हमारा फ़र्ज़ ये भी है कि हम अपनी सोसाइटी के लिए कुछ करें। और इन लोगों को अभी कुछ ज़रूरत है यार पैसों की, तो अगर आप डोनेट करना चाहते हैं तो आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा एक यूट्यूब वीडियो का, वहाँ पर जाकर आप डोनेट कर सकते हैं। और यार मेरे हिसाब से पीएम केयर फंड से अच्छी जगह है, तो ज़रूर करना, मैं तो कर रहा हूँ। खैर यहाँ पर वीडियो स्टार्ट कर लेते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले एम करते हैं इस वीडियो पर 8000 लाइक्स एंड 1000 कमेंट का। कमेंट में जरूर बताना कि आपको कौन सा स्मार्टफोन सबसे अच्छा लगा। बाकी यार यहाँ पर कोई भी स्मार्टफोन ना परफेक्ट नहीं होता, देखना होता है कि हमारी नीड के हिसाब से वो परफेक्ट है नहीं है। और वैसे भी यार आजकल इतने सारे स्मार्टफोन आ रहे हैं तो कंफ्यूजन तक क्रिएट हो जाती है। बाकी यार चैनल पर नहीं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना, बिकॉज इस साल से पहले मैं फाइव लाख की फैमिली कंप्लीट करनी है, तो आई होप कि आप सब्सक्राइब कर रहे हो। और फोर लाख की तो मुझे पता है कि इसी महीने कंप्लीट कर दोगे। तो यहाँ पर वीडियो स्टार्ट कर लेते हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले स्मार्टफोन है सैमसंग की तरफ से M thirty one S. Front में आपको कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास थ्री की प्रोटेक्शन देखने के लिए मिलती है, सुपर एमोलेड पैनल है। और यहाँ पर छोटू सा पंचोल जो है ना, मतलब पंचोल के साथ सुपर एमोलेड पैनल, पहली बात तो इस प्राइस सेगमेंट में वो काफ़ी बड़ी बात है। और यहाँ पर जब आप कोई कंटेंट देखते हैं, एक तो कलर्स काफ़ी अच्छे आते हैं, एच डी आर में आप कंटेंट देख सकते हैं, पिक्सल पर इंच डेंसिटी अच्छी है इस डिस्प्ले की। और जैसे कि मैंने बताया कि ये जो छोटू सा पंच होल है, जब भी आप कोई कंटेंट देखेंगे तो ये नज़र में नहीं आता। तो इसकी डिस्प्ले काफ़ी ज़्यादा अमेजिंग है, मैं तो कहूँगा कि बीस हज़ार रुपये में सबसे अच्छी डिस्प्ले इसी फ़ोन के अंदर देखने के लिए मिलती है। बाकी यहाँ पर मैं बता दूं कि इसकी आउटडोर पीक ब्राइटनेस भी काफ़ी ज़्यादा अमेजिंग है। अब यहाँ पर इसके साथ साथ आपको बैटरा भी देखने के लिए मिलता है सिक्स थाउजेंड एम एच का। अगर आपकी मीडिया कंजप्शन ज़्यादा है तो आप इस स्मार्टफोन की तरफ जा सकते हैं। अब यहाँ पर कैमरा जिसके काफ़ी ज़्यादा अमेजिंग है। फ्रंट में आपको 32 मेगापिक्सल का कैमरा दिया गया है, डायनेमिक रेंज वगैरह काफ़ी अच्छी है, लाइट को काफ़ी अच्छी तरीके से कंट्रोल करता है, जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। और यहाँ पर बैक में आपको 64 मेगापिक्सल का क्वाड कैमरा सेटअप दिया गया है, जिसकी क्लियरिटी की बात करें तो आप यहाँ पर फिर से देख सकते हैं। मेरे को काफ़ी ज़्यादा अच्छे लगते हैं इसके कैमराज और ऑल ओवर एक बैलेंस इमेज आती है। अब ये नहीं कहूँगा कि ये नेचुरल इमेज प्रोवाइड कराते हैं, बिकॉज यहाँ पर जो स्काई है उसे आप देख सकते हैं बूस्टेड है, वो ब्लू हो गया है और एक्चुअल में इतना ब्लू नहीं है भाई। तो यहाँ पर मैं बता दूं कि इसके कैमराज भी अच्छे हैं, इसकी डिस्प्ले भी अच्छी है, इसके अंदर बैटरी बड़ी मिलती है और चार्जिंग के लिए 25 वोल्ट की फास्ट चार्जिंग भी मिलती है। लेकिन अगर आप हैवी टास्क करते हैं तो ये फ़ोन आपके लिए नहीं है, बिकॉज यहाँ पर जो प्रोसेसर दिया गया है प्राइस के हिसाब से वो बिलो एवरेज बोलूँगा मैं। यहाँ पर आपको एक्सिनोस नाइन सिक्स वन वन दिया गया है और जब भी आप इसके अंदर कोई हैवी टास्क करने की कोशिश करेंगे कुछ देर तक तो वो ठीक चलेगा, उसके बाद यहाँ पर फ्रेम ड्रॉप और लैग रेगुलरली मिलेंगे। तो यहाँ पर ये प्रॉब्लम है इस फ़ोन के साथ, बाकी फ़ोन काफ़ी ठीक देखने के लिए मिलता है। तो अब बढ़ते हैं यहाँ पर नेक्स्ट स्मार्टफोन की तरफ। तो यहाँ पर नेक्स्ट स्मार्टफोन आपके भाई ने रखा है मोटोरोला की तरफ से, motorola one fusion plus. और ये स्मार्टफोन मोटा है, मैं मोटोरोला के साथ साथ मोटा है, लेकिन भाई इसका जो वेट डिस्ट्रीब्यूशन है वो काफ़ी ज़्यादा अमेजिंग है। यहाँ पर आपको जो डिस्प्ले दी गई है इसकी क्वालिटी काफ़ी सही है, इंडोर और आउटडोर पीक ब्राइटनेस अच्छी है। और मैंने बोला था कि पोको एक्स टू के बाद अगर मैं किसी की डिस्प्ले देखूंगा I P S L C D panel में तो वो motorola one fusion plus होगा, और अभी भी मैं इस चीज़ से ऐसे एग्री करता हूँ। अब यहाँ पर नीचे आपको चिन थोड़ी बड़ी देखने के लिए मिलती है, हालांकि इसके व्यूइंग एंगल्स काफ़ी ज़्यादा सही हैं।
अब इसके अंदर जो आपको पॉपअप कैमरा सेंसर दिया गया है, इसमें 16 मेगापिक्सल का फ्रंट कैमरा सेंसर है और यहाँ पर इसके कैमरास को मैं ऐसे टॉप नॉच नहीं बोलूँगा, मैं डिसेंट बोलूँगा प्राइस सेगमेंट के हिसाब से, बिकॉज यहाँ पर कभी कभी इसकी डायनेमिक रेंज काफ़ी अच्छी आती है, लाइट तो ये काफ़ी अच्छी कंट्रोल करता है, लेकिन कभी कभी डायनेमिक रेंज गड़बड़ा जाती है, जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। बाकी काफ़ी हद तक इसमें जो स्किन टोन है वो नेचुरल ही आता है। अब यहाँ पर बैक कैमरा सेंसर की बात करें तो 64 मेगापिक्सल का क्वाड कैमरा सेटअप है, आप यहाँ पर इमेज देख सकते हैं। 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड है और यहाँ पर 2 और 5 मेगापिक्सल के डेप्थ और मैक्रो है। अब यहाँ पर मैं बता दूं कि इसके अंदर भी वही है कि डायनेमिक रेंज यहाँ पर भी थोड़ी बहुत गड़बड़ा जाती है, तो कैमरा इसके डिसेंट है। बाकी आपको और बता देता हूँ इसके बारे में, तो इसके अंदर पावरफुल प्रोसेसर मिलता है स्नैपड्रैगन 730G और भाई इसके अंदर आप हैवी टास्क मस्त तरीके से कर सकते हैं। अब यहाँ पर नेक्स्ट बढ़े तो इसका यूआई काफ़ी ज़्यादा क्लीन है और जिस वजह से मैंने फ़ोन रखा है, क्योंकि यहाँ पर आपको मोस्टली जो एप्लीकेशन है वो गूगल की ही देखने के लिए मिलती है, तो मेरे को ये बात काफ़ी अच्छी लगती है motorola one fusion plus की। अब इसके speakers one of the best है ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज़ में। इसके अंदर जो आपको हैप्टिक फीडबैक देखने के लिए मिलता है वो भी बेस्ट है ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज़ में। तो अगर आप सोच रहे हैं इस स्मार्टफोन को लेने की तो आप ले सकते हैं। बाकी इसके अंदर पाँच हज़ार एम एच का बैटरी देखने के लिए मिलता है, बस दर्द ये है कि इसके साथ फास्ट चार्जिंग नहीं मिलती, तो बस यही प्रॉब्लम लगती है। बाकी फ़ोन काफ़ी ज़्यादा सही लगा मुझे। अब मूव करते हैं यहाँ पर नेक्स्ट फ़ोन की तरफ, जिसका नाम है भाई रेडमी की तरफ से आने वाला redmi note 9 pro max। और ये स्मार्टफोन काफ़ी अच्छा है क्योंकि यार एक तो सबसे पहली चीज़ जो है वो ये है कि कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास 5 की प्रोटेक्शन मिलती है फ्रंट और बैक में। अभी सारी कंपनियां रिमूव कर रही हैं, इसमें देखने के लिए मिलती है। बाकी फ्रंट में आपको I P S L C D panel देखने के लिए मिलता है और यहाँ पर पंच होल के साथ दी गई है। अब इस पैनल के साथ मुझे थोड़े बहुत स्क्रीन ब्लीडिंग इशू देखने के लिए मिले, बट ये चीज़ नॉर्मल है I P S L C D panel के साथ, बट आपको बताना था तो मैंने बता दिया। बाकी यहाँ पर आपको जो डिस्प्ले दी गई है इसके व्यूइंग एंगल्स अच्छे हैं। आप यहाँ पर कोई कंटेंट देखेंगे तो पंच होल इतना नज़र में नहीं आता, आप इजीली देख सकते हैं। चिन काफ़ी ठीक देखने के लिए मिलती है। अब मैं आपको बता दूं इसका फ्रंट कैमरा सेंसर 32 मेगापिक्सल का है, लाइट काफ़ी अच्छी तरीके से कंट्रोल करता है। बस मेरे को थोड़ा सा ऐसा लगता है कि इसमें थोड़ा सा कॉन्ट्रास्ट बूस्ट है, जो कि काफ़ी बार अच्छा भी लगता है। वो बाकी आपकी पर्सनल प्रेफरेंस पर है कि आपको कैसा लगा, वो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। अब यहाँ पर बैक कैमरा सेंसर है 64 मेगापिक्सल का क्वाड कैमरा सेटअप, आप यहाँ पर क्लियरिटी देख सकते हैं। मेरे को काफ़ी सही लगते हैं इसके कैमरा सेंसर, बिकॉज लाइट काफ़ी अच्छे तरीके से कंट्रोल करते हैं यार, और यहाँ पर जो इमेज में डिटेल है वो भी काफ़ी सही देखने के लिए मिलती है। बाकी 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड, फिर टू टू मेगापिक्सल के वही डेप्थ और मैक्रो, जो कि बिल्कुल यूजलेस होते हैं। तो आप अगर इस स्मार्टफोन को यूज़ करें तो बताना कैसे लगा, क्योंकि मुझे तो ये स्मार्टफोन काफ़ी सही लगता है। बाकी इसके अंदर जो प्रोसेसर दिया गया ना स्नैपड्रैगन 720G, जितने भी मैंने 7 सीरीज़ के प्रोसेसर यूज़ करे हैं उसमें 720G का जो सीपीयू है वो सबसे कम हीट होता है, जिसकी वजह से आप लॉन्ग टाइम तक हैवी टास्क कर सकते हैं। तो ये हैवी टास्क के लिए स्मार्टफोन है और आपको इसकी बिल्ड भी अमेजिंग मिलती है, इसके कैमराज भी आपको अच्छे देखने के लिए मिलते हैं। और यहाँ पर आपको बैटरी दी गई है फाइव थाउजेंड ट्वेंटी एम एच की, एक दिन का बैटरी बैकअप जिसके साथ आपको मिलता ही है, और 33 वोट की फास्ट चार्जिंग। तो अगर आप इस स्मार्टफोन को लेने की सोच रहे हैं तो ले सकते हैं। और ऊपर से इसके अंदर हैप्टिक के लिए एक मोटर डाली गई है, पर टू बी ऑनेस्ट इसके हैप्टिक्स इतने तगड़े नहीं है, पर ठीक है, हैप्टिक देखने के लिए मिलते हैं। और इसके अंदर आपको साउंड क्वालिटी जो मिलती है वो भी ठीक देखने के लिए मिलती है। Three point five M M jack का गड्ढा भी है। बाकी अब मूव करते हैं यहाँ पर नेक्स्ट फोन की तरफ, तो इसका नाम है रियलमी की तरफ से आने वाला x2। और realme x2 मेरा फेवरेट SMARTPHONE इस वजह से, एक तो यार आजकल फ़ोन इतने बड़े हुए हैं, realme x2 काफ़ी सही है, मतलब स्लिम फिट सा फ़ोन है, और ऊपर से इसमें कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास 5 की प्रोटेक्शन है फ्रंट और बैक में। अब यहाँ पर आपको फ्रंट में जो डिस्प्ले देखने के लिए मिलती है ड्यू ड्रॉप नॉच के साथ है। मुझे पता है अभी आप कहेंगे कि ट्रेंड के हिसाब से नहीं चल रहे पंच होल, तो भाई ये फ़ोन बहुत पहले आया था। तो यहाँ पर आपको जो ड्यू ड्रॉप दी गई है और यहाँ पर जो आपको सुपर एमोलेड पैनल दिया गया है काफ़ी ज़्यादा अमेजिंग है भाई। यहाँ पर क्लियरिटी अच्छी है, आउटडोर और इंडोर पीक ब्राइटनेस आपको ठीक देखने के लिए मिल जाती है। इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर दिया गया है जिसकी स्पीड काफ़ी सही देखने के लिए मिलती है। अब फ्रंट में जो 32 मेगापिक्सल का कैमरा सेंसर दिया गया है ना, इसमें थोड़ी सी प्रॉब्लम यह है कि ओवर एक्सपोज देखने के लिए मिलता है जब आप लाइट में फोटो कैप्चर करेंगे। बाकी अभी रियलमी ना अपडेट रोल आउट कर रहा है, realme 7 pro के अंदर हो गई है, जिसकी वजह से जो ब्लोन आउट है वो कम हो गया है। तो यहाँ पर I hope कि इसके अंदर भी जल्दी देखने के लिए मिल जाए। बाकी डिटेल्स वगैरह ठीक देखने के लिए मिलती हैं। बैक में 64 मेगापिक्सल का क्वाड कैमरा सेटअप दिया गया है जिसमें हल्की सी डायनेमिक रेंज कम लगती है। बाकी यहाँ पर आप क्लियरिटी देख सकते हैं, डिटेल वगैरह काफ़ी ठीक देखने के लिए मिलती है। तो इसके कैमराज भी ठीक है। बाकी यहाँ पर आपको 4500 mAh की बैटरी देखने के लिए मिलती है, 30 वोट की फास्ट चार्जिंग के साथ एक दिन का बैटरी बैकअप आपको आराम से मिल जाएगा। और इसके स्पीकर्स भी सही हैं। और यहाँ पर आपको बता दूं कि इसकी 3.5 mm जैक की साउंड क्वालिटी भी आपको अच्छी देखने के लिए मिलती है। तो अगर आप एक बेटर इन हैंड फील वाला SMARTPHONE विद सुपर एमोलेड चाहते हैं तो आप इस SMARTPHONE की तरफ जा सकते हैं। अब यहाँ पर लास्ट SMARTPHONE जो आपके भाई ने रखा है उसका नाम है realme 7 pro। भाई ये काफ़ी सही SMARTPHONE है। फ्रंट में आपको सुपर एमोलेड पैनल मिलता है पंच होल के साथ, और यहाँ पर इसके व्यूइंग एंगल्स अच्छे हैं, आउटडोर पीक ब्राइटनेस अच्छी है। फ्रंट में आपको कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास 3 की प्रोटेक्शन देखने के लिए मिलती है और इसके पैनल में ब्लू लाइट इतनी नहीं है, तो ये बात काफ़ी ज़्यादा अच्छी लगी मुझे। अब मैं बता दूं इसमें इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर भी दिया गया है जिसकी स्पीड काफ़ी सही देखने के लिए मिल जाती है। तो इसकी डिस्प्ले तो मेरे को काफ़ी ज़्यादा अमेजिंग लगी। अब बैक में आपको प्लास्टिक दी गई है, लास्ट ईयर से मेरे को पता है डाउनग्रेड है, और मैं बता भी रहा हूँ कि यहाँ पर जो मैट फिनिश दी गई है इस पर जब स्मजेस लगते हैं तो उसको रिमूव करना थोड़ा हार्ड है, बट स्टिल यहाँ पर जो स्क्रैच लगती हैं वो नज़र में नहीं आती बिकॉज ऑफ मैट फिनिश। तो यहाँ पर मेरे को इसकी प्लास्टिक भी ठीक लगती है। तो बाकी आपको कवर तो दिया ही है, और आजकल हर कोई कवर लगा कर रखता ही है, तो ये बात आपको भी पता है, मुझे भी पता है। बाकी यहाँ पर नेक्स्ट बताऊँ कैमरास की, तो 32 मेगापिक्सल का फ्रंट कैमरा सेंसर दिया गया है, और यहाँ पर पहले ब्लोन आउट की दिक्कत थी लेकिन अभी इन्होंने फिक्स कर दिया एक अपडेट के बाद, तो ये काफ़ी अमेजिंग है। तो यहाँ पर डिटेल्स तो आपको अच्छी मिलती हैं और ऊपर से अब लाइट भी इन्होंने कंट्रोल करती है काफ़ी हद तक, बाकी एक दो अपडेट के बाद बिल्कुल ही खत्म हो जाएगी। अब यहाँ पर बैक कैमरा सेंसर की बात करें तो 64 मेगापिक्सल का क्वाड कैमरा सेटअप दिया गया है और आप यहाँ पर क्लियरिटी देख सकते हैं। मेरे को इसका बैक कैमरा सेंसर सही लगता है और मैं कहूँगा कि इस प्राइस रेंज में वन ऑफ द बेस्ट तो नहीं है पर ठीक है यार, ओके ओके। अब बात करें नेक्स्ट इसकी पावर की, तो आपको स्नैपड्रैगन 720G प्रोसेसर दिया गया है इसके अंदर, और जैसे मैंने बताया कि कम सीपीयू हीट होता है, लॉन्ग टाइम तक आप हैवी टास्क कर सकते हैं। और आपके भाई ने इसके अंदर गेम वगैरह खेला तो सही चला, तो मेरे को इसके प्रोसेसर से भी कोई शिकायत नहीं है। ऊपर से आपको स्टीरियो स्पीकर्स दिए गए हैं इसके अंदर साउंड के लिए, और आपको एक दिक्कत मिलेगी स्टीरियो स्पीकर्स के साथ, जब भी आप कोई कॉन्टेंट देखेंगे तो इसकी बैक पीछे से वाइब्रेट होती है। पर मेरे पास अभी एक और ऐसे SMARTPHONE है जिसकी बैक बहुत ही ज़्यादा वाइब्रेट होती है, तो मैं इसको कहूँगा कि इतनी नहीं होती, तो ये ठीक है यहाँ पर।
अब यहाँ पर 3.5 mm जैक की साउंड क्वालिटी अच्छी देखने के लिए मिलती है, ऊपर से डॉल्बी एटमॉस का भी आपको यहाँ पर सपोर्ट देखने के लिए मिलता है। बाकी इसके बैटरी डिपार्टमेंट को हम कैसे भूल जाएं, इसके अंदर 4500 mAh की बैटरी मिलती है और 65 वोट की फास्ट चार्जिंग। ये फोन चार्ज होता है जीरो टू हंड्रेड सिर्फ और सिर्फ अराउंड 40 मिनट के अंदर। तो ये सबसे तगड़ी चीज़ है इस स्मार्टफोन की। तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना कि आपका पर्सनल फेवरेट स्मार्टफोन कौन सा था इनमें से। मैं फिर आपको कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताने वाला हूँ कि मेरा कौन सा है। सो दैट्स इट गाइस, आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही था। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो leave a like, comment section में जरूर बताना बेस्ट या worst part of this video या ऐसे फोनों के बारे में। बाकी यार डिस्क्रिप्शन में आपको एक लिंक मिल जाएगा, वहां जाकर मदद जरूर करना। सो दैट्स इट गाइस, आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही था। तो मिलते हैं जल्दी कूल और एक्साइटिंग वीडियो में। तो जब तक के लिए जॉन मैं गाइस वो करो do watch your heart, stay with that HFV Unbox guys, bye.